Welcome basics of computer. आज हम input devices के बारे में पढ़ेंगे। मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर शहला। इससे पहले हमने वीडियो में देखा कि कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर की डेफिनेशन हमने जानी कि कंप्यूटर में जब तक हम इनपुट नहीं करेंगे डेटा को, वो हमें उसका आउटपुट नहीं देगा। तो इनपुट हम इन input devices के थ्रू ही करते हैं। तो ये कुछ कॉमन input devices हैं जो मैंने यहाँ नोट कर रखे हैं। इसके अलावा भी आपको बहुत से input devices मिल जाएंगे जब आप नेट पे सर्च करेंगे। तो ये है कीबोर्ड। कीबोर्ड हमारा सबसे कॉमन input device है। ये बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। इसमें तरह तरह की कीज़ रहती हैं जिसमें लेटर्स, नंबर्स, कैरेक्टर्स वगैरह होते हैं। तो सबसे ऊपर इसमें जो हमारी कीज़ हैं वो कहलाती हैं हमारी फंक्शन कीज़। ये वाली एफ़ वन, एफ़ टू, ये हमारी फंक्शन कीज़ होती हैं। हर प्रोग्राम में इसका एक अलग यूज़ होता है। इसके बाद हमारी है नंबर कीज़, और इसके साथ ही आपको यहाँ जो दिखाई दे रहे हैं ये स्पेशल कैरेक्टर्स जो हैं वो सिंबॉलिक कीज़ कहलाती हैं। तो ये शिफ्ट के साथ यूज़ होती हैं। ये हमारी स्पेशल कीज़ हैं, अल्फ़ाबेट कीज़, और यहाँ पे हमारी एरो कीज़। अब हम जब अपने इसकी कीबोर्ड की थ्योरी पढ़ेंगे तो हम इसके बारे में भी देखेंगे कि ये कैसे यूज़ होता है और किस की का कौन सा यूज़ है इसमें। आगे है हमारा माउस। तो माउस भी एक बहुत ही कॉमन input device है जिससे हम डेटा को इनपुट करते हैं, क्लिक करके उसमें इंस्ट्रक्शन देते हैं, सिलेक्ट करते हैं कि कोई भी स्क्रीन पर हमारा फोल्डर है उसे ओपन करना है, उसके लिए इसका यूज़ होता है। इसमें कर्सर है जो इधर उधर मूव होता आपको नज़र आता है, जिसे ये माउस पॉइंटर भी बोलते हैं। ये आपका माउस पॉइंटर है और ये कर्सर में तब चेंज होता है जब हम किसी फाइल में जैसे एम एस वर्ड वगैरह में काम करते हैं तो वो ये कर्सर बन जाता है वहाँ जाके। इसमें तीन बटन्स रहते हैं। ये वाला जो बटन है ये है लेफ़्ट क्लिक बोलते हैं, इसे राइट क्लिक बोलते हैं, और यहाँ पे बीच में इसका व्हील है। तो ये जो है पेज को अप डाउन करने के लिए होता है। और लेफ़्ट क्लिक में हम डबल क्लिक जब करते हैं, कोई प्रोग्राम को ओपन करते हैं, या सिंगल क्लिक करते हैं तो सिलेक्ट करते हैं। ये वाला हमारा जो क्लिक है इसे राइट क्लिक बोलते हैं। जब स्क्रीन पर इसे राइट क्लिक किया जाता है तो एक प्रोग्राम लिस्ट ओपन होती है, जो ड्रॉप डाउन लिस्ट, उसमें ओपन वगैरह बटन्स रहते हैं, वहाँ से भी इसको ओपन किया जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा स्कैनर। स्कैनर की मदद से किसी पेज पर बने इमेज या टेक्स्ट को हम डिजिटल फॉर्मेट में बदलकर अपने कंप्यूटर में भेज देते हैं और फिर हमें उसमें एडिटिंग करना या फिर उसे मेल वगैरह करना इजी हो जाता है। जब हम कभी कोई फॉर्म वगैरह फिल करते हैं तो उसमें ज़्यादातर आजकल ऑनलाइन डॉक्यूमेंट ही मांगे जाते हैं। तो जब हम डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं इस स्कैनर के थ्रू, या फिर आपने देखा होगा जब आप आ, कोई फ़ोटोकॉपी वगैरह करवाते हैं तो उसमें वो उनके पास एक मशीन रहती है जिसमें प्रिंटर भी अटैच है, तो उसमें वो इसे रखते हैं यहाँ पे कॉपी को आपकी, और उसके बाद उसका प्रिंट निकल आता है। तो ये स्कैनर की मदद से ही वो करते हैं, डेटा को स्कैन करके। आप भी कभी अगर मेल करना है या कुछ सर्टिफिकेट वगैरह या फ़ोटो, तो उसे स्कैन करना होता है आपको और उसके बाद ही आप उसे मेल कर सकते हैं। आजकल हमारे मोबाइल में भी एक एप्लीकेशन है जो स्कैनर के नाम से आती है, तो उससे भी इजी हो गया है बहुत ज़्यादा स्कैन करना अपने डॉक्यूमेंट को, और उससे स्कैन करके भी क्लियर ही आती है, लेकिन वो हमारे अपने यूज़ के लिए, पर्सनल यूज़ के लिए। जब हम कमर्शियल यूज़ करते हैं तो हमें स्कैनर की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट है हमारा बारकोड रीडर। तो बारकोड रीडर की मदद से ही जो बारकोड्स होते हैं उन्हें पढ़ा जाता है और अपने सिस्टम में उसकी डिटेल आती है। बारकोड कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं, लाइंस जो आपके प्रोडक्ट पे रहती हैं उसमें इसकी सारी इन्फॉर्मेशन होती है, इसके प्राइस वगैरह। तो जब हमें मॉल वगैरह में हम जाते हैं तो वहाँ पे इसके थ्रू ही वो बिलिंग कर देते हैं और बिलिंग करना उनके लिए इजी हो जाता है क्योंकि बस उसे रीड करके उनके सिस्टम में सारी एंट्री आ जाती है और वहाँ से वो उसकी बिलिंग जल्दी कर देते हैं। अगर उन्हें मैनुअल करना पड़े तो उन्हें बहुत टाइम लग जाए। नेक्स्ट है हमारा वेबकैम। तो वेबकैम भी हमारा एक input device है। इसकी मदद से हम पिक्चर को कैप्चर करते हैं और सीधे हम वो हमारे कंप्यूटर में आती है, या फिर लाइव अगर हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं तब भी ये बहुत यूज़ होता है, उसमें हमारी वीडियो लाइव वहाँ पे पहुँचती है। इसके लिए एक सॉफ्टवेयर रहता है जो हमें इंस्टॉल करना पड़ता है। आजकल हमारा जो लैपटॉप का कैम है और हमारे मोबाइल का कैम है, जब हम उसे वीडियो कॉल वगैरह पे यूज़ करते हैं तो वो भी हमारे लिए एक वीडियो कैम बन जाता है, वेब कैम बन जाता है। तो ये थे हमारे कुछ input devices. आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे आउटपुट devices के आउटपुट devices क्या होते हैं।